चलो जी स्टार्ट कर रहे हैं। चैप्टर का नाम लिखोगे Dividend Decision, और टारगेट है कि दो दिनों में ख़त्म करना, आज की क्लास और कल की। वो ख़त्म किया अभी जस्ट, अब थोड़ा सा लेट हो गया, अब सब खत्म। Dividend Decision, कुछ लोग डिविडेंड पॉलिसीज भी, और मेरी नज़रों में कभी देखा नहीं है मैंने कि इसका दस नंबर का क्वेश्चन, एक आध क्वेश्चन आ गया हो तो बात अलग है। इसका मतलब बिल्कुल सिंपल चैप्टर है। वैसे इसमें क्या पढ़ने वाले हैं हम लोग, क्या लगता है नाम से देना बस। तो हमें इसके अंदर दो पार्ट है। पार्ट नंबर वन, पहले तो हमें समझना पड़ेगा डिविडेंड थियरी, ठीक, और पार्ट नंबर टू हम पढ़ेंगे dividend policy, dividend theory, dividend policy, बस इतना ही। क्या लगता है न्यूमेरिकल क्वेश्चन किसमें होगी? डिविडेंड थियरी में है न्यूमेरिकल, ये थियरी है, इसमें कोई न्यूमेरिकल नहीं है। <laughs> ओके, तो लिखोगे part number one dividend theory. Time pass नहीं करेंगे, जल्दी जल्दी काम।
यहाँ से क्वेश्चन आएगा, हंड्रेड परसेंट डिविडेंड से क्वेश्चन आता है और ज़्यादा नंबर का आता नहीं है, तो हमारे लिए इम्पोर्टेंट भी है। <clears throat> अच्छा, इसमें बेसिकली क्या है, दो टाइप का थियरी, अब समझना ध्यान से, लिखना नहीं है, सिर्फ सुनना है। जैसे ए लिमिटेड है और इन्होंने कमाया एक लाख, ठीक है, और ये कह रहे हैं कि यार हम फिफ्टी परसेंट अभी डिविडेंड दे रहा है, मतलब कितना डिविडेंड दे रहे हैं आप लोगों को, पचास हज़ार। फिफ्टी परसेंट इसको बोलते हैं डिविडेंड पे आउट रेशियो। पर इनका कहना है कि यार अपनी पॉलिसी जो पचास परसेंट देने का है ना, वो थोड़ा सा चेंज करते हैं। और अभी वैसे तो हम कमा एक ही लाख रुपए रहे हैं, लेकिन आप सोच रहे हैं चलो ना यार पचहत्तर परसेंट डिविडेंड देते हैं, मतलब हम कितना आपको डिविडेंड देंगे, सेवेंटी फाइव थाउजेंड। पहले शेयर का प्राइस चल रहा था एक सौ पच्चीस रुपया एक शेयर का प्राइस। पॉलिसी चेंज होने से शेयर के प्राइस पे फर्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा, दैट्स हाँ बढ़ेगा या कम होगा। डिविडेंड पे डिविडेंड मेरा बस इतना है कि अगर हम पॉलिसी चेंज कर देते हैं, पहले कितना परसेंट था फिफ्टी परसेंट, अभी कितना कर रहा है पचहत्तर, तो इससे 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 शेयर की प्राइस पे फर्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? कैसे?
वो कंपनी अब
ज़्यादा डिविडेंड दे रही है,
मतलब कि
हम्म, क्योंकि ज़्यादा कमा रही है।
कमा तो एक लाख
अच्छा, ये जो पचास हजार बचा वो कंपनी का
इतना
है ना, और यहाँ भी किसका, तो शेयर के प्राइस पे क्यों फर्क पड़ना चाहिए?
लोग आएँगे तो कुछ किसी अच्छे प्रोजेक्ट।
क्या लगता है कि जैसे कंपनी होती है तो किसी भी कंपनी के शेयर होल्डर कौन होते हैं? हम लोग आम आदमी, बड़ी बड़ी बैंक्स, इंश्योरेंस कंपनी, <laughs> हम लोग दो चार शेयर खरीद के अपने आप को मालिक नहीं समझ सकते, ठीक है। फाइनेंशियल ये बहुत बड़े बड़े लोग होते हैं जो इसमें पैसा इन्वेस्ट करते हैं, एल आई सी <laughs> वो भी कहाँ पीछे, तो उन लोगों को तो बड़ा जबरदस्त नॉलेज रहता है, ठीक है। पहली बात सिर्फ इतनी सी बात है कि कुछ लोगों का कहना भाई टाइम पास मत करो, it means आप डिविडेंड पे क्यों फोकस कर रहे हो, आप तो अर्निंग में फोकस करो ना। अर्निंग बढ़ेगा तो ठीक है शेयर का प्राइस बढ़ेगा, डिविडेंड देने ना देने से क्या फर्क पड़ने वाला, डिविडेंड दीजिए, दे देते तो अच्छी बात है। अच्छा एक बात बताऊं, आपको डिविडेंड मिला, आप क्या करोगे इसका?
तो फिर डिविडेंड दे ही क्यों? हम आपको डिविडेंड देंगे, आप हम वापस हमारे पास लगाओगे। क्या आप में इतना दम था कि आपको हम पैसे देते तो आप कहीं और इन्वेस्टमेंट करते? आप इतना सोच सकते हो? नहीं, इसलिए तो आपने कंपनी को दिया कि आप कमाओ करके। तो ठीक है, आप ही का पैसा अगर हम डिविडेंड नहीं देते ना तो मालूम है क्या होगा? सोचो सोचो सोचना। मेरे पास कितना था? एक लाख। मैंने कितना बांट दिया? पचास। अभी कितना है? अभी कितना बांट रहा हूँ? यहाँ कितना पैसा बचा है? पचास हजार बचा हुआ है, बटेगा वो। और यहाँ कितना बचा है? चलो शेयर खरीदो, मैं आपसे बोल रहा हूँ शेयर खरीदो। मेरे पास तो पचास बचा है, चलो मेरा शेयर खरीदो। दूसरा, मेरे पास तो सिर्फ पच्चीस ही बचा है। भाई ये जो बचा है ये तो जो भी शेयर होल्डर होगा आगे उसको मिलेगा ना। तो किस कब शेयर का प्राइस बढ़ेगा? अगर मैं अपनी एक नज़रों से बताऊँ तो सर देखिए आप जस्टिफाई कर रहे हो बहुत सारी चीज़ों को, बहुत सारी बातें हैं, कुछ कहते फर्क पड़ता है, कुछ कहते फर्क नहीं पड़ता। कुछ लोग कहते हैं कि फर्क नहीं पड़ता, उसको उस थियरी का नाम है इरेलीवेंट थियरी। <laughs> ठीक है, डिविडेंड के देने या ना देने से शेयर की प्राइस पे कोई फर्क नहीं पड़ता, उसका नाम है इरेलीवेंट थियरी और उसको लिखा है एमएम ने। और कुछ लोग कहते हैं कि नहीं जी फर्क पड़ता है, डिविडेंड दोगे तो फर्क पड़ेगा, वो प्राइस बढ़ेगा कि कम होगा वो बाद में डिसाइड करेगा, पर शेयर के प्राइस पर तो इफेक्ट पड़ता है डिविडेंड की वजह से। उसका नाम है रेलिवेंट थियरी। और उसको कौन कौन लिखा है? दो लोग पिक्चर में है, एक गॉर्डन और एक वॉल्टर। का नाम वो मैं याद करवा दूंगा, ठीक है। तो पहले कहानी लिख ले, यस, थोड़ा सा लिखना तो पड़ेगा। तो लिखोगे point number one, there are, uh, इस चैप्टर का बेसिकली काम क्या है? डिविडेंड वर्सेस रिटर्न, समझ रहे हो ना? डिविडेंड दे कि रिटर्न कर, बस टारगेट यही। There are two types of dividend theory. First, relevant. Relevant theory क्या बोलता है? फर्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? पड़ेगा। वो बोलता है distribution of Dividend affects the wealth of shareholders. Distribution of dividend affects the wealth of shareholders. ये आता है इसलिए कहानी लिखवा रहा हूँ। क्वेश्चन आ जाता है यार आप डिविडेंड थियोरी पर शॉर्ट नोट लिखो। It means dividend policy is relevant for creation of wealth. और ये थियरी कौन-कौन लिखा है, नाम लिख ले। एक इसको वॉल्टर्स मॉडल बोला, वॉल्टर्स मॉडल या वॉल्टर, और इसमें दूसरा जाएगा गॉर्डन्स मॉडल। गॉर्डन्स मॉडल को प्यार से डिविडेंड ग्रोथ मॉडल भी बोला जाता है, डिविडेंड ग्रोथ मॉडल। इसके अलावा और भी थियोरी है, वो तो जैसे लिंटनर थियोरी है सर, हमारे सिलेबस में है कि एक आध एग्जाम्पल चिपका दिया है तो मैं करवाऊँगा वो सारा चीज़ कर। ग्राम एंड डोड है, ठीक है, तो ये सब हो जाएगा एक बार। दूसरा लिखोगे इरेलीवेंट थियोरी। कहानी लिखोगे, लिखिए क्या लिख सकते हो, शब्द शब्द। Distribution of dividend does not affect the wealth of shareholder. Dividend policy is not relevant for decision making. Is, is irrelevant.
और इसको लिखा है मोडिग्लियानी एंड मिलर। और हमें ये सब बोलना अच्छा नहीं लगता तो हम एम एम बोलते हैं, एम एम मॉडल। ये इंपॉर्टेंट है, आज की क्लास में ये होगा वॉल्टर्स। इसमें तो चार क्वेश्चन हो गए, इसमें दो ही, चार क्वेश्चन एक क्वेश्चन में ही सब खत्म हो जाएगा। ये वाला इंपॉर्टेंट है वॉल्टर्स। तो फर्स्ट लिखोगे वॉल्टर्स मॉडल। वॉल्टर्स इसको और एक नाम से पुकारा जाता था, इस अप्रोच को ऑल और नथिंग अप्रोच। ऐसे बनाओ जैसे मैं बना रहा हूँ, रिवीजन में यही काम आने वाला है। कंपनी, ठीक है सर, कंपनी बनाना सीखे कि नहीं? कंपनी। और सर ये कौन है? Equity share holder. और क्योंकि पैसा इन्होंने लगा रखा है, ठीक, इन्वेस्टमेंट तो इन्होंने दिया है कंपनी को, तो ये कितना चाहते हैं? अगर मैं ये निकाल दूं, और मैं निकाल कर बता रहा हूँ ये कितना चाहते हैं, मतलब कंपनी इसको, इनको कितना देगी, नाम बोलो उसको क्या बोल सकते हैं? डिविडेंड नहीं, डिविडेंड ऑन कंपनी से ये कितना चाहते, कितना परसेंटेज बोलते कॉस्ट ऑफ इक्विटी। हाँ सर, के <laughs> आर ई भी बोलते हैं कुछ लोग, के ई भी बोलते हैं, पर के ई यूज होता है, इंस्टीट्यूट के यूज। सर ये चाहते हैं बारह परसेंट, इन्होंने पैसा दिया, कंपनी ने लगाया प्रोजेक्ट, अच्छा खासा काम चल रहा था। अब सुनना, अब इन्होंने कमाया, अर्निंग। और सर कितना कमाया टोटल मिलाकर कंपनी ने कितना कमाया? दस लाख। अब डिसीजन सुनोगे, अब मुझे सलाह देना, अब, अब ध्यान से समझना। दस लाख मैं हूँ कंपनी, मेरे पास दस लाख रुपए हैं। अब मैं ये सोच रहा हूँ भैया मैं आप लोगों को देता हूँ तो आपका रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न कितना है? बारह परसेंट। फिर मैंने पता लगाया, मैं तो कंपनी हूँ ना यार, मैंने पता लगाया कि कोई ऐसा प्रोजेक्ट है क्या, और मुझे पता लगा कि यार और एक प्रोजेक्ट है जिसमें आप पैसा इन्वेस्टमेंट कर सकते हो और उससे हम कमा सकते हैं। इसको आईआरआर नाम सुना है ना, या आर, कि रिटर्न कितना कमाएँगे। और पता लगा कि यार इस प्रोजेक्ट में पैसा लगाती है कंपनी तो पंद्रह परसेंट की कमाई हो सकती है। एक लाख दस लाख रुपया है। डिसाइड ये करना है कि आपको डिविडेंड दिया जाए कि प्रोजेक्ट में लगा दिया जाए, कंपनी को डिसाइड करना है। आप कितना चाहते हो? हम अगर इन्वेस्ट करेंगे तो कितना, क्या करूं? प्रोजेक्ट में लगाओ, इन्वेस्टमेंट कीजिए। क्यों, कैसे पता लगा ज्यादा है? किससे? यही रिसर्च किया है वॉल्टर ने। वॉल्टर ने यही रिसर्च करके बताया कि देखो दो चीजें देखना, ज्यादा है क्या, हाँ तो लगा दो इधर, इधर बात खत्म हो जाएगी। सर ये तो बिल्कुल सिंपल बात है। हाँ सिंपल बात है, कुछ स्पेशल नहीं है कि डिविडेंड में कुछ स्पेशल है। बताओ कितना डिविडेंड देना चाहिए? क्या कुछ भी नहीं। इतने जालिम कैसे हो सकते? <laughs> डिविडेंड देना चाहिए कि नहीं? सवाल ही जीरो। अच्छा सर, और सुनो सुनो सुनो, अभी लिखना नहीं, सुनो। अगर ये मान लो नौ परसेंट होता तो, तो भैया आप चाहते हो मुझसे बारह और मैं कितना कमाऊँगा? नौ। वो कहेंगे रहने दो भाई, पैसा दे दो हमारा वापस। कितना दूं? नहीं रुपया कितना दूं आपको? अर्निंग है, अर्निंग कमा के रखा है मैंने दस लाख रुपए। मेरा सवाल है ये दस लाख को इधर लगा दूं कि आपको दे दूं? दे दो सर। कितना पूरा? हाँ ऑल देना तो पूरा, नहीं तो कुछ भी नहीं। यही तो नाम है वॉल्टर का। हाँ जी, उसकी बात को आप मना नहीं कर सकते, उसमें लिखा है, <laughs> ठीक है। दिल जरूर बोल रहा है कुछ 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 कुछ, लेकिन नहीं, हमको वो जो बोला है वो सुनना पड़ेगा। तो डिपेंड करता, बोलता सारी चीजें दो चीजों पर डिपेंड करती है, डिविडेंड देना है कि नहीं देना है। अगर आर ज्यादा है किससे? के से, क्या करें? प्रोजेक्ट में लगाओ, री इन्वेस्टमेंट करो भाई। डिविडेंड कितना देना है? नहीं देना। अगर आर कम है, के ई ज्यादा है तो पूरा डिविडेंड। बस ये दोनों का खेल है। अब बेकार बच्चे का क्वेश्चन मालूम मैक्सिमम क्या आ सकता है?
वही बोला है वॉल्टर, वही बोला, ठीक। तो वॉल्टर <laughs> वही बोला है जिसमें आपका जैसा मन, जितना देना है दो, जितना बोले शेयर के प्राइस में कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। इस नहीं, या देखो अगर आर और के अलग अलग है तो, तो फिर बोले आपकी मर्जी, शेयर का प्राइस पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, शेयर का प्राइस वैसे ही रहेगा, चाहे आप पाँच लाख दोगे तो भी शेयर का प्राइस वही रहेगा। अब मुझे बस आंसर देना, शेयर का प्राइस ज़्यादा कब आएगा, आंसर चाहिए। हाँ अभी मैं पूछ रहा हूँ, आराम से सोचना। के कितना है, आर कितना है, शेयर का प्राइस वॉल्टर के हिसाब से ज़्यादा कब आएगा? अगर पूरा डिविडेंड देते हैं तब, कि फिर री इन्वेस्टमेंट करते हैं तब? शेयर का प्राइस बढ़ेगा कब? आराम से सोचो। के कितना है? बारह। आप मुझसे चाह कितना रहे हो? बारह। मैं कितना कमा कर दे रहा हूँ, तो कब शेयर का प्राइस ज्यादा आएगा? जब प्रोजेक्ट में लगाओगे। बस इतनी सी बात बोल रहा हूँ। बोले आप लिख कर ले लो कि हाँ, इसमें शेयर का प्राइस, हम इसकी बात क्यों माने, तो बोले मैं फॉर्मूला दे रहा हूँ ना, शेयर का प्राइस भी निकाल लेना, तो वो फॉर्मूला भी बताया। और देखो निकालोगे ना तो आप, मैं जो बोल रहा हूँ उसी के हिसाब से शेयर का प्राइस जाता है। चलो अब बताओ, अगर ये नौ परसेंट होता है तो जब आप पूरा डिविडेंड, पूरा डिविडेंड दे दोगे तब शेयर का प्राइस ज्यादा आएगा। बारह। बोले आप हाँ, चाहे आप दो लाख डिविडेंड दो शेयर का प्राइस वही आएगा, चाहे आप पाँच लाख दो शेयर का प्राइस वही आएगा। और उन्होंने फॉर्मूला बनाया है। हम्म, हम्म, वो तब बढ़ेगा, बढ़ेगा जब आप लॉस मत करो। आप कितना चाह रहे हो? देखो, देखो मेरी बात समझना, कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट समझना। हाँ पहले मेरी बात समझना अच्छे से। कब शेयर का प्राइस ज़्यादा आएगा मैं पूछ रहा हूँ। इधर कितना परसेंटेज है? नौ परसेंट है ना, इधर है नौ परसेंट और ये क्या है? बारह परसेंट। मेरा कहना है कि शेयर का प्राइस कब ज़्यादा आएगा, मैं कंडीशन दे रहा हूँ, जब पूरा की पूरा इन्वेस्टमेंट कर देते तब, या फिर पाँच लाख इन्वेस्टमेंट कर देते और पाँच लाख का ही डिविडेंड देते हैं तब, या फिर पूरा की पूरा डिविडेंड देते हैं तब। शेयर का प्राइस कब बढ़ेगा ज़्यादा? जब पूरा की पूरा, क्योंकि आप कितना कमा सकते हो बारह, और आपके पैसों को लगा के मैं कितना परसेंट नौ, तो आपको तो जो आपका वेल्थ है वो डिस्ट्रॉय कर रहा हूँ। जब हम में खुद में दम है कि हम बारह कमा सकते तो सर रहने दो। फिर कब फायदा है इन्वेस्टमेंट करने से? जब कही जाता, ठीक, तो सारी चीजें डिपेंड करता है आर पे। ये बनाया होगा शायद आपने। अब मैं यहाँ तीन आर लिखने में, के तो फिक्स है, तीन आर लिखूंगा। आर नंबर वन।
पंद्रह परसेंट। डिसीजन बोलो। हाँ, मुझे सिर्फ डिविडेंड बताओ, dividend, dividend pay out ratio ऐसा लिख देता हूँ। Dividend pay out ratio, dividend कितना देना है? जीरो परसेंट। अगर हो R is ten percent, hundred percent, dividend pay out ratio hundred percent. और सर तीसरा तो आप समझ ही गए, आर इज इक्वल टू बारह परसेंट। कितना कितना डिविडेंड देना है? कितना भी, कितना भी, चलो शेयर के प्राइस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये लिखने आना नहीं है आपको एग्जाम में, तो आप अपने हिसाब से लिख लो जिससे समझ में आता है, ठीक है। तो वॉल्टर भाई साहब हम आपकी बात पे विश्वास क्यों करें? बोले मैं जो बता रहा हूँ ना भाई, अगर ऐसा करते हो ना तो शेयर का प्राइस मैक्सिमम आएगा। वैल्यू समझते हो, वैल्यू, और एक होता प्राइस। वैल्यू और प्राइस में क्या अंतर? एक होता वैल्यू, देखो देखो अगर मैं कहूँ इस कैलकुलेटर की जो प्राइस है वो एक ही है, पर क्या वैल्यू अलग-अलग हो सकती है? आपके लिए अलग वैल्यू हो सकती है। पास होने के लिए कितना नंबर चाहिए? चालीस। ठीक। इंस्टीट्यूट कहता है एक नंबर में बेचने को तैयार हूँ, खरीदना है क्या? सुनो, एक नंबर बेच सकता हूँ, बस एक ही बेचूँगा। एक का मिला है थर्टी नाइन नंबर और एक को मिला है ग्यारह नंबर, एक ही नंबर बेच रहा हूँ, तो कौन ज्यादा पैसा लगाएगा?
Thirty nine.
इसके लिए एक नंबर की वैल्यू अलग है। हाँ वैल्यू, वैल्यू, और इसके लिए ये कम पैसे देगा, ये ज्यादा पैसे देगा। क्या हो गए? अभी शादी वादी में जाओगे, ग्यारह नंबर मिला मुझको, कैसा लगेगा? बारह मिला, थोड़ा ठीक लगेगा ना यार, थोड़ा इज्जत वाली बात आ जाती, क्या बात कर भाई मेरे पास जवाब नहीं है, छोड़ो मैं यहीं से वैल्यू समझाऊं। ओके तो आगे लिखोगे एज पर।
Walters model, as per Walters model. Price, price का मतलब यहाँ एक्चुअल प्राइस नहीं है, थियोरेटिकल प्राइस होता है। Price of share is calculated as under, price को प्यार से क्या बोलते हैं? जीरो, पी जीरो आज का प्राइस, ठीक। हाँ, हमें आज का निकालना है ना। P zero is equal to D plus D minus D R divided by K, K, ठीक। अभी समझ रहे हैं फॉर्मूला। सबसे पहले इस क्या क्या चीज़ है वो लिख ले, क्या नामकरण कर ले इनका। डी, डी का मतलब होता है डिविडेंड पर शेयर। अब यार आश्चर्य की बात ये होती है कि डिविडेंड टोटल है चालीस हज़ार रुपया डिविडेंड देना चाहती है कंपनी, और नंबर ऑफ शेयर्स है दस हज़ार, तो डिविडेंड पर शेयर निकल सकता है। चालीस हज़ार रुपये डिविडेंड देना चाहती है और दस हज़ार शेयर्स है, डिविडेंड पर शेयर निकल सकता है क्या? हाँ, कितना? चार रुपये। बच्चे बोलते सर इसका फॉर्मूला लिखो, total dividend divided by number of shares, इसका क्या फॉर्मूला लिखूं? सर अर्निंग पर शेयर का भी फॉर्मूला नहीं लिखा। ए का मतलब होता है earning per share, earning per share. R को क्या बोलते हैं हम लोग? रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट नहीं हो, क्योंकि यहाँ बात है इक्विटी के पैसों की, हम बाहर का बोरोइंग वाली बात ही नहीं करेंगे, सिर्फ इक्विटी का। तो इसको बोलते हैं आरओई। और क्या आरओई निकालना आता है आपको? कोई फॉर्मूला पता है रिटर्न ऑन इक्विटी? हालाँकि मैंने रेशियो नहीं पढ़ रखा, पढ़ा रखा है, पर फिर भी थोड़ा
इक्विटी।
इक्विटी के लिए कितना कमाया, इक्विटी के लिए कितना कमाया। तो सर अर्निंग आफ्टर टैक्स, अगर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल होगा तो वो भी माइनस कर देना। याद है हम लोग अर्निंग निकालते थे यार कैपिटल स्ट्रक्चर में, earnings divided by net worth. Net worth पता है ना आपको क्या था? अच्छे से लिख दूं क्या? हाँ सर, इक्विटी शेयर कैपिटल, अगर रिजर्व एंड सरप्लस होगा तो वो भी आता है इंटू हंड्रेड। और सर केई नहीं दिया है तो केई का एक फॉर्मूला होता है one divided by price earning ratio. कभी सुना है ये फॉर्मूला? हाँ, मैंने डेरिवेशन भी करवाया था इसका। बस जान लगा देना, ये फॉर्मूला बोलना क्या चाहता है बस ये, ठीक है, क्योंकि रट्टा तो मार ही लोगे पर फिर बाद में फाइनल में दिक्कत होती, फिर बच्चे वही ये क्या आपके फाइनल में है? हाँ जी, वॉल्टर्स कहाँ है, मेरी बुक में दिखा दूंगा, वॉल्टर है। फिर वहाँ समझाना ना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि सिलेबस इसलिए बढ़ता है। अब ध्यान से समझना, टाइम। बस मुझे इतना बताओ कि मान लो हमने कमाया दस रुपये, डेरिवेशन क्या है, फॉर्मूले का लॉजिक क्या है, समझाने की कोशिश करें। दस रुपये, और दस रुपये में से डिसाइड हुआ कि यार चार रुपये डिविडेंड दिया जाए, चार रुपये, चार रुपये, चार रुपये, चार रुपये, और डिस्काउंटिंग रेट है दस परसेंट। बता सकते हो प्रेजेंट वैल्यू? चार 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 परपेचुअल मिलेगा। याद है ऐसा कुछ किया था हम, दबाए थे दबाए थे कैलकुलेटर। हाँ हाँ, चार डिवाइडेड बाय दस परसेंट। तो सर ये तो बात समझ में आ, ठीक है, कुछ कर नहीं रहा है, चार डिवाइडेड बाय दस परसेंट, अच्छे से समझ लो काम आएगा ही। तो सर इसका मतलब है, सुनना, यह जीरो पीरियड, और बोलो कितना कितना मिलने वाला है, चार चार चार, पहला साल, दूसरा साल, तीसरा साल, चौथा साल, ऐसा। और इन सब का क्या निकाला आपने, प्रेजेंट वैल्यू। प्रेजेंट वैल्यू कितना आया, चालीस, यहां तक ठीक है। बचाया कितना, छह, छह रुपए कहां बचा लिया, पूछेगा करोगे क्या, प्रोजेक्ट में लगाओगे, कितना परसेंट कमाओगे, कुछ ना कुछ बताएगा। सपोज वो कमाएगा आठ परसेंट, तो बताओ कितना, छह रुपया का आठ परसेंट, जीरो पॉइंट कमाई होना स्टार्ट होगी कब से,
कब लगा?
यहाँ बचाया, इस साल लगाया, यहाँ लगाया, पॉइंट फोर एट कमाई कब से स्टार्ट हुई?
नेक्स्ट ईयर के
उसके यहाँ से, तो बोलो यहाँ से पॉइंट फोर एट आएगा हर साल, परपेचुअल आया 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 आया। इसका प्रेजेंट वैल्यू कहाँ का निकलेगा? डिवाइडेड बाय क्या करोगे? दस परसेंट। बोलो कहाँ का निकलेगा, कहाँ का वैल्यू निकलेगा?
के बेस
यहाँ का निकलेगा, जस्ट एक साल पहले का निकलता। टेन, ये एट परसेंट पे तो इन्वेस्टमेंट है, जो डिस्काउंटिंग करते हैं वो किससे करते हैं?
परसेंट हो।
केई से करते हैं।
फोर पॉइंट
तो यहाँ क्या जाएगा? Four point eight. Four point eight क्या चीज है? सुनो सुनो सर, जो छह रुपया बचाया था ना उसको आठ परसेंट पे लगाया, उससे दूसरे साल से आना स्टार्ट हुआ और परपेचुअल आएगा, उसका प्रेजेंट वैल्यू आ गया फोर पॉइंट एट। तीसरे साल कितना डिविडेंड दिया? चार। कितना बचाया? छः। उस पे भी को भी तो लगा दोगे आठ परसेंट पे, तो फोर पॉइंट एट यहाँ का वैल्यू आ जाएगा। फिर यहाँ का भी फोर पॉइंट एट आएगा। क्या ये फोर पॉइंट एट परपेचुअल है? पहले साल, दूसरे साल, तीसरे साल, चौथे साल, तो इसका भी मुझको क्या करना पड़ेगा? प्रेजेंट वैल्यू। हे भगवान, four point eight divided by ten percent. अब ये जो आएगा ना वो यहाँ का आ जाएगा फोर्टी एट। ठीक, it means अब फॉर्मूला ठीक से समझने की कोशिश करना आराम से। पहले डिविडेंड कितना आ रहा है? चार, बचाया कितना? दस माइनस चार, छह रुपया को इन्वेस्टमेंट किस रेट पे कर रहे हो? आठ परसेंट, पॉइंट जीरो एट लिख दूं, और डिवाइडेड किससे कर रहा हूं? पॉइंट वन जीरो से। तो करने से कितना है जरा बताना? छह into point zero eight into divided by point one zero कितना? फोर पॉइंट एट यहाँ का आया, और फोर को भी, तो फोर को भी आपने टेन परसेंट से और इसको भी आपने टेन परसेंट से, तो दोनों को मैंने सीधा किससे कर दिया? टेन परसेंट से, तो ये वैल्यू आ जाएगा। ठीक है आ, सर, अगर हम फॉर्मूला याद करें तो भी कोई दिक्कत नहीं है। ठीक, फॉर्मूला याद करोगे तो भी हो जाए। ये फॉर्मूला है D E minus D R by K E divided by K. ठीक है, अब लिखोगे एग्जाम, अब बनाओगे आप ई मतलब अर्निंग बारह रुपए और के ई पंद्रह परसेंट और आर दस परसेंट। वैसे क्या करना चाहिए?
If dividend payout ratio, condition number one, 50%, dividend payout ratio 0%, 100। बता सकते हो कि किसमें सबसे ज़्यादा प्राइस आएगा? पी जीरो के कितना है? पंद्रह। अगर आप डिविडेंड पूरा दे देते तो सबसे ज़्यादा प्राइस आएगा। चलो प्राइस निकालते हैं, आओ काम करें। पी जीरो निकाल रहे हैं, फॉर्मूला धीरे धीरे याद हो जाएगा। D plus E minus D, जो भी बचाया उसका आर बाय के ई और फिर होल डिवाइडेड बाय के। तो बोलो डिविडेंड कितना है? बारह, बारह नहीं छः। ई कितना है? बारह में से कितना? छः। आर कितना है? दस डिवाइडेड बाय पॉइंट वन फाइव और फिर यहाँ होल डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा? पॉइंट वन फाइव। के ई से डिस्काउंटिंग कर। चलो पी जीरो निकालो, sixty six point six seven. दूसरा वाला निकालो, हाँ डिविडेंड कुछ भी नहीं दे रहे तो बताओ पी जीरो क्या आएगा? Zero zero plus twelve minus zero point one zero divided by point one five whole divided by point one five. Answer कितना आ गया? Fifty three point three three. Last वाला अस्सी। शेयर का प्राइस किसमें ज़्यादा आया? आना ही था, ठीक है। तो बस वही यही बताने की कोशिश करा कि हम जो कह रहे हैं उसके हिसाब से प्राइस ज़्यादा आएगा। आया अस्सी, ये वाला। हम्म, लिखोगे एग्जाम्पल नंबर टू।
Earning rupees eight, R पंद्रह परसेंट, के ई पंद्रह परसेंट, डिविडेंड पे आउट रेट पहला फिफ्टी परसेंट, दूसरा सेवेंटी परसेंट, तीसरा जीरो परसेंट और चौथा हंड्रेड। पी जीरो निकालना है। बताओ पी जीरो सबसे ज़्यादा किसमें आएगा? वैसे ही बताओ, सब में बराबर आएगा। पी जीरो जो प्राइस निकालोगे पी जीरो क्या सब में एक बराबर आएगा?
हाँ।
मतलब सर इसमें अगर अस्सी रुपए आया तो इसमें भी अस्सी, इसमें भी अस्सी, इसमें भी अस्सी। निकालो देख लो। <laughs> हाँ देख लो भाई कैसी बात। वही तो बोला था अस्सी नहीं आएगा करके सब में। Fifty three point three three. हाँ हम वाल्टर को कैसे बोल सकते हैं गलत होकर? आ गया सब में आंसर उतना ही आएगा, fifty three point three three, fifty three point three three, fifty three point three. Question number one, book खोलोगे? क्वेश्चन नंबर ये समझ में आएगा तो पेज नंबर कौन सा नहीं मालूम, वन जीरो सेवन।
देखता हूँ किस प्रेजेंटेशन से आप सॉल्व करते हो। याद रखना कैलकुलेटर में का क्वेश्चन है, पर पाँच नंबर अगर आपको देगा ना तो सिर्फ आपके प्रेजेंटेशन पे देगा, और मुझे बताना कि कैसे करोगे। एक बार पढ़े क्वेश्चन को, बताओ paid up equity share capital कितनी इस कंपनी में? चालीस लाख। अर्निंग्स कितना दिया है? चार लाख। डिविडेंड पेड दिया तीन लाख बीस हजार। भाई अभी हमारी पॉलिसी चल रही है कि हम चार लाख में, ठीक है। और price earning ratio twelve point five क्यों दिया आप समझ गए हो, और नंबर ऑफ शेयर्स भी दिया है। You are required to find out whether the company's dividend payout ratio is optimal का मतलब होता है बेस्ट, यूजिंग वॉल्टर्स फॉर्मूला। चलो अब बताओ कि इसको सबसे पहले जब स्टार्ट करोगे तो कैसे स्टार्ट करोगे? आपके प्रेजेंटेशन, प्रेजेंटेशन का नंबर है फॉर्मूला। पर फॉर्मूले से पहले यार हम जो जो चीज हमको चाहिए पर शेयर वो निकाल लेते हैं, गिवन करके, गिवन करके लिखोगे। हाँ चलेगा चलेगा, के ही निकाल सकते। पहले क्या निकाल लेते? के ही। आपका दिल नहीं टूटना चाहिए। One divided by price earning ratio, one divided by point zero eight आया। आप इसको कैसे लिख सकते हो? एट परसेंट के ही निकल गए, ठीक है। दूसरा क्या निकालोगे? अर्निंग पर शेयर, बोलो कितना? चार लाख डिवाइडेड बाय चालीस हजार, बोलो कितना आया? दस रुपए। उसके बाद dividend per share thirty two thousand divided by, तो कितना आ गया? आठ रुपया। अभी दस रुपये में से आठ रुपये तो डिविडेंड दे रहा है। अब और एक चीज़ बची भाई, आर, चार चीज़ें चाहिए मुझे, ई डी के ई और आर, तो तीन तो मैंने निकाल दिया है, आर आप बताओ। हम्म, चार लाख डिवाइडेड बाय चालीस लाख, दस परसेंट। पहला काम तो ये होगा। इसके बाद बताओ क्या करूं? फॉर्मूला। चलो आप जैसे जैसे बता रहे हो मैं लिखते जा। हाँ सही बता रहे हो, यहाँ तक तो सही है, पर फॉर्मूला याद भी है? P plus E minus D R divided by K.
ठीक है। हम्म, बोलो। पूछा क्या है सबसे पहले रिक्वायरमेंट, हम कुछ भी निकालने से पूछा क्या है ये इम्पोर्टेंट है सबसे ज्यादा। हम निकाल क्या रहा, हम कैलकुलेट करके क्या कर रहे हैं, पूछ क्या रहा है, ये इम्पोर्टेंट सबसे ज्यादा। हम्म, वो कि नहीं, बस वो पूछ रहा है कि भैया आपकी कंपनी चार लाख में से तीन लाख दस रुपया में से आठ रुपया डिविडेंड दे रहे हैं, तो ये बेस्ट है कि नहीं है ये बताओ। क्या करोगे? आंसर, आंसर, आंसर दिख रहा है, आठ परसेंट दिख रहा है, दस परसेंट। ये कंपनी सही काम कर रही कि गलत कर रही? गलत है, क्योंकि दस परसेंट आप मांग रहे हो, दस और कंपनी दस आठ परसेंट मांग रहे हो आप, और इन्वेस्टमेंट करने पे दस, क्या करना चाहिए? तो वो लिखना था, तो फॉर्मूले की जरूरत थी नहीं, पता नहीं आपने क्यों लिखा है। आपने बताते, आप बताते क्या मैं काम करते, वही तो पूछा ना यार, गलत ही आएगा, मैं तो बता रहा था। हम्म, लिखोगे सिंस, नहीं भाई यूज है, मैं जबरदस्ती थोड़ी लिखूँगा कुछ, यूज है। सिंस क्या ज्यादा है, आर की के R is more than के। सर हमको ऐसा चल जाएगा क्या? आ, मैं तो सीए बन गया, मैं अपनी बात बता रहा हूँ, आप देख लो। Since R is more than K, हाँ पूरा लिखो। सिंस क्या बोलते हैं इसको, return on equity is more than cost of equity, ऐसा करके लिख सकते। हाँ चल जाता, चल जाता है, पर बाकी क्वेश्चन बन नहीं रहे एग्जाम में, तो थोड़ा लंबा <laughs> यूज करेंगे ना, तब देखेंगे आसपास वाले कहेंगे वाह, क्या कुछ नहीं लिख रहा है, तो चलो थोड़ा फैला कर। R is more than K. क्या करना चाहिए था यार, भुला दिए।
Investment.
In all earnings should be reinvested and dividend payout ratio should be कितना परसेंट? नहीं, पे आउट रेशियो कितना? Zero percent.
तो अभी आपने क्या दिया है, अभी आपने ज्ञान दे दिया कि भाई ऐसा करो, पर वॉल्टर कहेगा कि यार ठीक है ज्ञान ठीक है, करके बताओ ना आप। और कैसे बताओगे? सबसे पहले आप प्राइस निकालोगे as per existing dividend policy, और फिर प्राइस निकालोगे आप जो बता रहे हो उसके हिसाब से। और प्राइस किसमें ज्यादा आएगा? जो हम बता रहे हैं, ठीक है। तो पहले प्राइस निकालते हैं और हम इस बात को प्रूव करेंगे कि देखो हम सही बोल रहे हैं। एग्जिस्टिंग डिविडेंड पॉलिसी, और क्या निकालने जा रहे हैं हम लोग? P zero. और बच्चों का पहले ही आंसर गलत आ गया था। P zero is equal D बोलो कितना? आठ प्लस दस माइनस आठ, और यहाँ क्या आएगा? Point one zero divided by whole divided by point zero eight, answer one thirty one point two five. ये किसके हिसाब से निकला है? जो कंपनी की अभी एग्जिस्टिंग पॉलिसी चल रही है उसके हिसाब से। और अब किसके हिसाब से लिखोगे? ऑप्टिमल पॉलिसी, मतलब बेस्ट आप जो बता रहे हो। ये सब लिखना पड़ेगा तो नंबर मिलेगा, नहीं तो इंस्टीट्यूट इतनी बेरहमी से काट रहा नंबर सीधा काट देता है। हाँ, क्या बता रहे थे आप लोग? Difference zero plus ten minus zero into point one zero divided by point two eight divided by point zero eight, one fifty six two five. हाँ आगे लिख दो, नहीं भी लिखोगे तो इतना करके इंस्टीट्यूट छोड़ देता है। Hence prove. हाँ बिल्कुल सही बोल। नहीं हद तो तब होती है, मैंने किसी बच्चे का पेपर चेक किया था, यहाँ भी कहानी लिखा बहुत कुछ, और फिर यहाँ कैलकुलेशन मिस्टेक किया और प्राइस कम आ गया। सर अब बताओ, मतलब सर ऐसे कैसे हो सकते हैं? मैं बताऊँगा और आपको ऐसा लग रहा है कि सर ये बाकी बच्चे करते होगे, मैं टेस्ट लेने के बाद आपकी भी आंसर शीट दिखाऊँगा कि ये देखो ऐसा किया है आप लोगों ने।
क्वेश्चन नंबर टू का आंसर आप निकाल रहे हो। एक बात पूछ रहा हूँ, जब ये क्वेश्चन पढ़ा था, कहाँ गया ये वाला, कैसा लग रहा है? अच्छा, साफ साफ चीजें लिखी। और ये वाला क्वेश्चन कैसा लगा? बहुत बेकार। यही आपकी आंसर शीट होती। साफ साफ क्यों नहीं लिखती? स्टेप में लिखो ना यार, पैराग्राफ भर देते हो। आपको क्या लग रहा है कि पैराग्राफ कोई चेक करेगा? कोई नहीं करता है। मेरे पास भी आंसर शीट आती है यार, इतना कौन पढ़े। अगर आप साफ साफ स्टेप में लिखोगे ना तो चेक होगा। तो पढ़ लो, जब किए हो तो पढ़ना पड़े। आंसर आ रहा पी जीरो टू हंड्रेड। बस टू हंड्रेड निकालो, उसके बाद हम ब्रेक ले लेते हैं। टू हंड्रेड निकालो क्या, कैसे भी करो, गुना भाग प्लस माइनस। यहाँ तक का पैराग्राफ कोई काम का नहीं है, <laughs> सीधी सी बात बता रहा हूँ, कहानी बता इसके बाद का। आर और के को देखकर डिविडेंड पे आउट रेशियो बता दीजिए और फिर उस हिसाब से प्राइस भी निकाल दीजिए। कोई है किसी का दो सौ निकला और दो सौ सही आंसर है ना, करेक्ट। आर या के में से एक है ये। चलो इतना तो मेरा बताने का बनता है। दो परसेंट ना, सुनो सुनो सुनो, ये कंपनी, ये इन्वेस्टर, कमाई कितनी की हुई है? पाँच लाख। बेटे सोचो थोड़ा सा, पाँच लाख रुपए की कमाई हुई है। और अब पढ़ो इस सेंटेंस को क्या लिखा, it is estimated firm can earn, कितना रुपया कमा लेंगे? एक lakh if the amount are firm की बात मतलब इसकी कर रहा है ना कि अगर इसको वो रिटर्न करता है और इस पे कितना कमा सकता है? एक लाख। क्या परसेंटेज बता, बीस परसेंट, बीस परसेंट का नाम बोलो, आर। बीस परसेंट का नाम आर है, ये तो कोई बात ही नहीं है। और लिखा दी इन्वेस्टर्स, इन्वेस्टर्स का मतलब हाँ, अगर आप मेरी कंपनी में नहीं लगाते तो कहीं और लगाते, और कहीं और लगाते तो आप कितना कमाते? दस, तो ये तो के ही हो गया। और आर ज्यादा है तो क्या करना चाहिए? डिविडेंड देना ही नहीं चाहिए, dividend pay out ratio should be zero. तो डिविडेंड जीरो आता प्लस कमाई कितनी है? पाँच लाख डिवाइडेड बाय पचास, दस रुपए, दस माइनस जीरो यहाँ पॉइंट टू जीरो आ जाएगा। बस निकालो क्या आंसर कितना? वाह, हाँ आपको सेंटेंस शब्दों को आप रट्टा नहीं मार सकते, वो लिख कर देगा ही नहीं, वो इस तरह से घुमाएगा ना तो दिक्कत होगी। ठीक है सर, ब्रेक ले रहे हैं और ब्रेक के बाद क्वेश्चंस ही क्वेश्चंस करने वाले, ठीक है। और बहुत सारे क्वेश्चंस, और ऐसे क्वेश्चन ट्रिकी क्वेश्चन है, मैथ्स इन्वॉल्व है। कल वाला खेल फिर से चालू होगा, ठीक। अभी आपका ही काम है बस कंप्लीट करना इस चैप्टर को। जल्दी जल्दी आंसर चाहिए मुझे, बिल्कुल स्पीड से, क्योंकि आंसर देखते तो और परेशान हो जाते, तो वो छुपा दिया वहाँ। सर बुक में से कैसे छुपाओ? आ, मैं जानता हूँ आप पढ़ नहीं पाओगे क्वेश्चन, मैं पढ़ देता हूँ। अर्निंग्स दिया है दो लाख और नंबर ऑफ शेयर है बीस, तो बोलो कुछ निकलेगा क्या? ईपीएस दस रुपये, दस रुपये। डिविडेंड पर शेयर भी निकल सकता है क्या? बोलो।
साढ़े सात रुपये। प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है तो कुछ ना कुछ तो निकलेगा, पर केई के लिए हमेशा प्राइस अर्निंग रेशियो दिया रहेगा ये जरूरी नहीं है, दिमाग चलाना पड़ेगा आपको।
एट परसेंट
तो यार केई कितना निकला भाई? आठ परसेंट। आर निकाल सकते हो, बोलो आर कैसे निकलेगा? दो लाख एक लाख पचास हजार डिवाइडेड बाय
एक पचास डिवाइड बाय पचास हजार डिवाइडेड बाय
हम्म पचास हजार किधर से आया मैम वैसे? Earning divided by paid up capital.
ten percent
Earning है दो लाख डिवाइडेड बाय बीस हजार इंटू सौ, बीस लाख। सर हमसे ना यही दिक्कत होगी, हम आर में ही दिक्कत, कोई ना कोई साइड में अच्छा फंसेगा एग्जाम में। अभी जरा अपना ज्ञान दीजिए आर और के ई को देखकर।
बेस्ट
डिविडेंड कितना देना है? जीरो। पर क्या अभी कंपनी डिविडेंड दे रही है? क्या ये पॉलिसी ऑप्टिमल है? नहीं। तो पॉइंट नंबर वन, हाँ अब पूछा क्या पढ़ते हैं, बताइए कि ये जो डिविडेंड पॉलिसी फॉलो हो रही है ये ऑप्टिमल है कि नहीं है? रिटर्न में कैसे बताओगे?
सॉल्व कर।
हाँ ये बताना पड़ेगा। Since R is greater than K, hence above dividend policy is not optimal.
Policy
पहले ये लिखेंगे, ठीक है, और उसके बाद चलो सर ये वाला क्वेश्चन भी करवाई दो ना, अच्छा लगे। Point number one, since R is greater than K, hence, बोलो ना यार, hence existing policy, existing policy is not optimal.
dividend payout
ठीक है, यहाँ तक। फिर स-, भाई ऑप्टिमल नहीं है तो क्या है ऑप्टिमल? हाँ बताओ। As per optimal policy dividend pay out ratio should be zero. क्या कहानी खत्म हो गई? हाँ, अब प्राइस निकालो, किससे? दोनों से, एग्जिस्टिंग से भी और ऑप्टिमल से भी, और बताओ कि देखो हम ग्रेट हैं।
एग्जिस्टिंग से। और सर फॉर्मूला लिखना जरूरी है क्या? One thirty two one, two one चल जाएगा। एग्जिस्टिंग से और ऑप्टिमल से कम मत ले आना। 156.2। फॉर्मूला लगाओगे पी जीरो का, डी वन थर्टी टू नहीं एट बोला था, देखा अच्छा है आप लोग साथ में। Eight one, one thirty two point eight one लिखने का नंबर है भाई, बाकी इसको, इसको ये तो इजीली बन जाएगा। बिल्कुल सही। नहीं पहले ये वाला पॉइंट नंबर टू, ये वाला उड़ा दिया है क्या, ये वाला पढ़ा 156.25। Find out what should be the price earning ratio. Price earning ratio किस काम आता है यार? के निकालने के लिए। तो वही बोल रहा है कि यार के ई क्या होना चाहिए एट विच जिस पे dividend pay out ratio will have no effect on the value of share. जब आर इक्वल टू आर तो दिया है, आर कितना दिया है दस, तो के ई भी क्या होना चाहिए दस परसेंट, और के ई को पुट करके हम प्राइस अर्निंग रेशियो निकाल लेंगे। यहाँ तक बात समझ में? इसको थोड़ा सा लिखना पड़ेगा। If R is equal to K then क्या शब्द यूज किया है? Pay out ratio will have no effect, pay out ratio will no effect on price. तो आर गिवन है क्वेश्चन में, कितना दिया है? Hence KE should be 10%। और केई का फॉर्मूला क्या था? 1 divided by price earning ratio. KE मालूम है 0.10 रखना है, तो 1 डिवाइडेड बाय, वो आपसे पी रेशो मांग रहा है, P ratio is equal to 1 divided by 0.10, कितना? टेन, टेन टाइम्स।
ठीक है, लास्ट वाला देखो बुक में क्या लिखा हुआ। पॉइंट नंबर थ्री, अगर प्राइस अर्निंग रेशियो 12.5 होता तो क्या आपका डिसीजन, तो भैया के ही बता दो, वन डिवाइडेड 12.5 तो कितना आ रहा है? 8% और आर कितना है? 10। क्या आपका डिसीजन कोई चेंज होता?
के
अभी आपने क्या बोला, dividend pay out ratio zero, क्या अभी भी आपका dividend pay out ratio zero ही आता?
एट है के ट्वेल्व
अच्छा ये है, ये दिया है 8, तो 1 डिवाइडेड बाय 8, तो यहाँ कितना आ जाता है 12.5%। तो अब तो पूरा डिविडेंड देते, तो फिर आपको यहाँ लिखना पड़ेगा, लिख लोगे वो आप यार ये ज़्यादा है तो हम पूरा की पूरा डिविडेंड देंगे, सिर्फ इतना लिख के काम होगा नहीं। फिर क्या निकालोगे, पी जीरो किसके हिसाब से, एग्जिस्टिंग के हिसाब से, और, और आप जो बोल रहे हो उसके हिसाब से, और उसमें मैक्सिमम प्राइस है उसके हिसाब से। हाँ, एक सेवेंटी सिक्स आएगा और एट एटी रुपीज आ जाएगा।
कैलसी पे आ गया है सर।
नहीं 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 नहीं, सही बोल रहे हो। तो अभी करोगे इसको कि फिर होमवर्क कर लेते हैं, कम से कम एक क्वेश्चन तो कर ही लेते हैं, आगे तो बड़ा सारा होमवर्क आने वाला है। तो क्या कहानी लिखेंगे भाई सबसे पहले? नहीं, सबसे पहले वो निकालेंगे ना क्या, के ई, तो के ई निकालो, 1 डिवाइडेड बाय पी रेशियो नया वाला, तो क्या आ जाएगा 12.5%। फिर बोलोगे, फिर वही सिंस आर ये वाली बात, K is greater than R, hence dividend pay out ratio 100%। फिर क्या निकाल रहे हो, पी जीरो किसके हिसाब से, एग्जिस्टिंग के हिसाब से। एग्जिस्टिंग में डिविडेंड कितना था, साढ़े सात का साढ़े सात रहेगा।
पहले कितना आया पहला एग्जिस्टिंग के हिसाब से? आर चेंज हुआ, के ही चेंज हुआ ना बच्चे, एटी, हाँ सही है, ऑप्टिमल के हिसाब से के ही चेंज हुआ ना, मतलब क्या कहने जो इनका कहना सर एग्जिस्टिंग मतलब जैसा चल रहा है वैसे नहीं, यहाँ के ही चेंज हो रहा है।
एटी।
बट एक बात पूछी, पूरा ही क्यों काट दिया? सिर्फ थोड़ा सा तो चेंज करना था ना यार। नहीं यार, अस्सी, सेवेंटी सिक्स, ठीक है, अस्सी हो गया। इसमें सिर्फ मुझे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जैसे बनाओ, ठीक है, जितना लिखना था जैसे लिखना था वो अब समझ में आ गया। सिर्फ मुझे मान के चलना कि एमसीक्यू, ये पॉइंट नंबर वन है, टू है, थ्री है। पहला क्वेश्चन, अर्निंग कितना है भाई? दस लाख, दस लाख रुपए अर्निंग्स है। सिर्फ एमसीक्यूज है, आप रफ में करोगे, अगर करने का दिल है तो दस लाख ये हो गया। डिविडेंड कितना दिख रहा है? साठ परसेंट, तो डिविडेंड कितना हो गया? छह लाख। नंबर ऑफ शेयर्स है एक लाख, तो ईपीएस बोल दो दस, और डिविडेंड पर शेयर छह, ये तो सिंपल हो गया। प्राइस अर्निंग रेशियो कितना दिया? सिक्स, तो one divided by P ratio से के ही निकल आएगा, के ही बोलो sixteen point six seven percent, ठीक है। आईआरआर शब्द लिखा है, हम समझ गए ये क्या है, आर, आर कितना है पंद्रह परसेंट। पहले क्या बोल रहा है, theoretical market price as per Walter. अब इसमें बच्चों का दिमाग घुमा, उनका ये कहना है सर वॉल्टर जो बोलता है उसके हिसाब से प्राइस निकालना। आ, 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 आ। वो अगर आप बोल रहे हो कि यहाँ कितना, चलो मैं पहले पूरा क्वेश्चन पढ़ लेता हूँ, फिर क्या बोल रहा है ये पॉइंट नंबर टू, with the maximum? क्या इससे जो कंपनी की एग्जिस्टिंग पॉलिसी है क्या उससे शेयर का प्राइस मैक्सिमम आएगा? नहीं। Is the company's pay out practice in sync with the maximising? No. ये जो है ये कंपनी क्या वेल्थ मैक्सिमम होगा? नहीं होगा। वेल्थ कब मैक्सिमम होगा?
जब पूरा डिविडेंड
तो बोले अगर आपका आंसर नो है तो बताओ क्या डिविडेंड देना चाहिए? पूरा डिविडेंड। और जब पूरा डिविडेंड है तो फिर उसके हिसाब से यहाँ क्या निकालना पड़ेगा? प्राइस। It means सुनो सुनो सुनो, आप, आप लोगों से गलती क्या हुई मैं बता रहा हूँ। पॉइंट नंबर वन में गलत है आपका। एग्जिस्टिंग आपको आपको आपसे बोल रहा कि वॉल्टर फॉर्मूला से प्राइस निकालो, आपको नहीं बताना है। आपको ऐसा लग रहा है नहीं वॉल्टर फॉर्मूला वो होता है कि पहले हम बताएँगे क्या करना है और फिर वो नहीं होता है। चलो मुझे प्राइस चाहिए वॉल्टर फॉर्मूले से। हाँ चल जाएगा 57.58, इन्होंने 60 लिखा है, ठीक है। ये क्वेश्चन हमारे आईसीएआई का क्वेश्चन नहीं है तो ज़्यादा टेंशन मत लो, ठीक। दूसरे पॉइंट का आंसर क्या आएगा? नो। कैसे पता नो? क्योंकि तीसरे में नो दिया। <laughs> तो तीसरे का तो खेल ही खत्म हो गया था ना यार। <laughs> नो। तीस।
अच्छा, व्हाट पे आउट
हाँ क्या होना चाहिए? पक्का? और इसके हिसाब से प्राइस निकाल लेना लगेगा तो। पॉइंट नंबर फोर, फोर का आंसर चाहिए। फिर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। नहीं, क्योंकि वॉल्टर मॉडल का नाम क्या है? ऑल और नथिंग। यहाँ भी आ जाएगा। दूसरा नहीं, नहीं करना है ये तो मैं ऐसे ही, चलो यार ठीक है एक रफली देख लेते हैं।
सिक्सटी
इस क्वेश्चन को आपको करना भी नहीं है घर में, ये हमारे आईसीएआई का क्वेश्चन नहीं है। बहुत सारा है, बहुत सारा होमवर्क मिलने वाला है। सब एक जैसे। ये क्वेश्चन चैलेंज वाला क्वेश्चन है, चैलेंज चैलेंज अब आया मुझे, ठीक तैयार हो? ये वाला क्वेश्चन बनाना ही इंस्टीट्यूट का क्वेश्चन है। नेट प्रॉफिट दिया है 30 लाख और 12% प्रेफरेंस शेयर है। जित क्या ये पूरा की पूरा प्रॉफिट इक्विटी शेयर होल्डर को बांट दिया जाएगा? नहीं। 30 लाख में से 100 का 12% 12 लाख माइनस करो तो बताओ अर्निंग कितनी हुई? 18 लाख। नंबर ऑफ शेयर्स कितना है? 3 लाख। तो क्या ईपीएस निकल गया? 6।
ठीक है, और क्या दिए, आर दे दिया है कितना परसेंट, और के ई कितना दे दिया है सोलह परसेंट, और डिविडेंड पे आउट रेशो कितना दिया है वही निकालना है, और प्राइस कितना रखना है आपको फोर्टी टू, पी जीरो दिया है और उस फॉर्मूले से आपको डिविडेंड निकालना। मैं भी तो देखूं कितना दिमाग चलता मैथ्स कैसे कॉपी में बनाओगे, क्योंकि ये इंस्टीट्यूट का क्वेश्चन है। पी जीरो दिया है फोर्टी टू, और इतना अच्छा क्वेश्चन है कि आंसर नहीं दिया इस, नहीं तो ना जु-, जुगाड़ लगा के निकाल ही लेते, इतना मैं समझाऊं अभी तक। पहला आंसर आया फिफ्टी। ओके, तो फाइनली सबका आ गया है फाइनली डिविडेंड थ्री पॉइंट वन टू, और छः रुपये में से थ्री पॉइंट वन टू डिविडेंड दिया तो परसेंटेज आ गया फिफ्टी टू परसेंट, तो फाइनल आंसर आ गया फिफ्टी टू परसेंट। ये क्वेश्चन इतनी बार रिपीट हुआ है इंस्टीट्यूट का, पाँच नंबर, पाँच नंबर, पाँच नंबर, क्वेश्चन नंबर सिक्स एक बार पढ़ लेते क्वेश्चन भाई, जो रिपीट हुए उसको तो कॉपी में बनाना चाहिए क्लास में। ईपीएस दिया है कितना, दस, पंद्रह परसेंट क्या है आईआरआर का मतलब आर, और ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट क्या है कैपिटलाइजेशन रेट मतलब के। वॉल्टर मॉडल को यूज करते तो what should be the optimum pay out ratio. वो बोल रहा कंपनी कुछ फॉलो वॉलो नहीं कर रही है, आप बताओ ऑप्टिमम पे आउट रेशो क्या हो। चलो प्यार से लिखे। हाँ जी, वही हमारा सेंस वाला। R is greater than K, ये तो सर याद हो गया हमको।
Oh sorry sorry sorry. सही तो
Dividend pay out ratio कितना? ठीक है, पहला बोल रहा, दूसरा बोल रहा प्राइस बताओ। कितना प्यारा क्वेश्चन है। चलो यहाँ मत बताओ भाई, देखिए आपने बता दिया ना। चलो प्राइस पॉइंट नंबर टू में बताओ। प्राइस तो क्या लिखेंगे? P zero D plus E minus D R divided K whole divide K. Dividend कितना देना है भाई लोग? जीरो प्लस अर्निंग कितना है? टेन माइनस जीरो, आर कितना है? Divided by point one two five. Answer कितना आ गया? नाइन्टी सिक्स। ठीक, इसका करो कैसे कर रहे हो जुगाड़। पॉइंट नंबर थ्री, अगर कंपनी, आप क्या बोल रहे हो डिविडेंड कितना देना चाहिए? जीरो। अगर कंपनी जीरो के अलावा कुछ और डिविडेंड देती तो क्या शेयर का प्राइस इतना आता, इससे ज्यादा था कि इससे कम आता? कम आता। बस उसी बात को प्रूव करना।
कोई भी
कोई भी हंड्रेड ले लो, फोर्टी ले लो, फिफ्टी ले लो, आपकी मर्जी। नहीं सॉल्व करना पड़ेगा ना यार, आपको दिखाना पड़ेगा। सपोज नहीं, पहले तो वो लिख देंगे कि प्राइस क्या होगा, decrease if dividend pay out ratio is other than, कितना परसेंट लिया था शुरू में? Zero percent, then price of share क्या होगा, विल डिक्रीज। अब सपोज, सपोज करके लिख देते हैं, सपोज कितना रखना है डिविडेंड पे आउट रेशो?
हंड्रेड परसेंट से भी कर सकते हैं, पर इंस्टीट्यूट ने इंस्टीट्यूट ने हंड्रेड नहीं लिया, उसने फोर्टी फिफ्टी सिक्सटी सिक्सटी ले लेते सिक्सटी पी जीरो तो कितना डिविडेंड ले लेते हैं? छः प्लस दस माइनस छः आर कितना? One five one point one two five divided by point one two five. Ninety six से ज़्यादा मत लाना बस।
Eighty six point
eighty six point four. ये वाला क्वेश्चन सेम है, किया हुआ इस टाइप का, वही वाला पैराग्राफ, और कहाँ तक कहानी, यहाँ तक कहानी। और बहुत सारे बच्चों से, पिछली बैच के बच्चों से के ही नहीं निकल रहा था, वो बोल रहे थे सर पी रेशो कहाँ दिया है। आपको ऐसा लग रहा है कि मैं आपके विषय में बोल रहा हूँ, पर ऐसा नहीं है एक्चुअल। होमवर्क होमवर्क अब स्टार्ट हो रहा है काम। कैसा लग रहा है क्वेश्चन? अर्निंग है, नंबर ऑफ शेयर्स है, डिविडेंड पेड है, प्राइस अर्निंग रेशियो है। होमवर्क पाँच नंबर का क्वेश्चन आया था एग्जाम में। होमवर्क इसको कट कर दे क्या? ये तो वही है कि बताओ ये प- दूसरा कोई भी पे आउट रेशियो, इसको कट। होमवर्क इसको कट कर दे। वो मैंने कहा ना रिपीट हुआ। तब डिविडेंड में तो ऐसे ही क्वेश्चन मिलेंगे ना। नहीं, पूरा डिविडेंड कैसे काट सकते?
नहीं थर्टीन वाला।
हाँ थर्टीन वाला काट दो। लेकिन इस बार इसने ऐसा नहीं पूछा है, पूछ रहा are you satisfy with the current dividend policy, और आप कभी सेटिस्फाई नहीं होगे।
हाँ के आगे।
क्योंकि ई अर्निंग और डिविडेंड दिया तो डिविडेंड से तो आप कभी सेटिस्फाई हो नहीं सकते, या तो जीरो दे दे या तो पूरा दे दे। सर प्लीज होमवर्क ही दे दो ना। काट
तो
तो जो काटा था उसको काटो। ठीक अच्छा।
दो लाख है, डिविडेंड पेड है, प्राइस अर्निंग रेशियो है, बताइए जेड ऑप्टिम
सेम है
वही तो है, चार लाख, बस वहाँ चालीस लाख है, तीन बीस डिविडेंड है।
सब यही है।
ये दो हज़ार उन्नीस में आया था। देखो करंट मार्केट प्राइस है, निकल जाएगा। कैपिटलाइजेशन रेट मतलब कई प्राइस अर्निंग रेशियो दिए कई, what should be the optimal pay pay out ratio वो भी बता दो के। और इस ऑप्टिमल पे आउट रेशियो के हिसाब से ये मिसप्रिंट है, ऑप्टिमल पे आउट रेशियो के हिसाब से मार्केट प्राइस निकालना बन जाएगा। पहले वाले में एग्जिस्टिंग के हिसाब से निकालना है, दूसरे वाले में क्या निकालना है, के ई निकालना है। दूसरे वाले में के ई क्यों मांगा भैया, हम पहले ही निकाल देंगे, तो टाइम पास है, है ना। यही मांगा है, फिर क्या मांगा, ऑप्टिमल पे आउट रेशियो बता दो कि, और फिर बोल रहे जो आप बता रहे हैं ना उसके हिसाब से प्राइस निकालो, हो जाएगा। बताओ, अभी आया था दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार बीस, दो हज़ार बीस में पाँच नंबर का क्वेश्चन याद है। अभी आपने निकाला था चालीस रुपए का, आपने फिफ्टी टू परसेंट निकाला था। ये सेम तो क्वेश्चन नहीं है, पर एक आध क्वेश्चन प्रैक्टिस का बनता है ना यार, होमवर्क। एमटीपी में डाला था मार्च दो हज़ार पाँच में, सर एक आध क्वेश्चन प्रैक्टिस का बनता है, होमवर्क। यहाँ प्राइस एक सौ पाँच रखना बेटे, इसमें फम-, इसमें फंसते हैं बच्चे ना, इसलिए। हालाँकि मैथ्स है इसमें, इसको मैं कटवा रहा हूँ। अब उसका दिल क्या किया सुनो इंस्टीट्यूट वाले, चलो टाइम पास कराते हैं, जैसे कैपिटल स्ट्रक्चर में टाइम पास करवाया ना, चलो यहाँ भी करवाता हूँ। बोले तीन कंपनी है, ठीक है, आर दिया है, के ई दिया है, ईपीएस दिया है, और बोल रहा कि मान लो वॉल्टर फॉर्मूले से पी जीरो निकालो, अगर पचहत्तर परसेंट है, पचास परसेंट है और अस्सी परसेंट है। क्या समझ रहे हो जरा बताओ क्वेश्चन में। इसमें क्या निकालना है? ऐसा नहीं, एक में तीन, एक में तीन, एक में तीन, नौ बार पी जीरो निकालना। ठीक, होमवर्क प्रैक्टिस भी हो जाएगी, फॉर्मूला हंड्रेड परसेंट याद हो जाएगा मुझे पूरा। मैं शेयर का प्राइस कितना रखना है? Fifty six. होमवर्क मैं कटवा रहा था इन्होंने।
हाँ तो कैंसिल।
पक्का प्राइस निकालोगे?
शेयर्स
एक बात तो पक्की है भाई कि एक क्वेश्चन आने वाला है, इट मीन्स इससे वॉल्टर से, और मुझे नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा मेहनत है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आ सकता है, जैसे इससे एमसीक्यूज आएगा अगर आ गया तो, पर ये पाँच नंबर का क्वेश्चन आता था पहले। खैर पर रिपीट कर चीज़ें पढ़ने, सोच लो। पहले क्या निकालना है? मार्केट प्राइस, दूसरे में अगर प्राइस कितना रखना है चालीस, मतलब यार इसमें मिक्स किया है, दिख रहा है आपको, उसको और इसको मिक्स कर दिया तो ये एलडीआर क्वेश्चन, इसमें दोनों चीजें कवर हो जाएगी हमारी। Optimal dividend pay out ratio, market on the optimal dividend pay out, ठीक है, होमवर्क है, अच्छा क्वेश्चन है, इसमें दूसरा पॉइंट भी मिक्स कर दिया। खत्म हो गया, क्लास ओवर कर रहा हूँ, अभी टाइम भी है हालाँकि, पर एक पॉइंट लिखवा देता हूँ उसके बाद क्लास ओवर, क्योंकि क्वेश्चन तो है नहीं मेरे पास। गॉर्डन्स मॉडल, ये भी वही चीज़ बोलता है, पर उसको प्रूव कैसे करना है, क्या एक्चुअल में बोलता है यहाँ वो चीज़ें, पर पहले पी जीरो का फॉर्मूला बता देता हूँ। D one divided by K minus G. अब डी वन का मतलब मालूम है क्या होता है? एक्सपेक्टेड डिविडेंड, और कभी-कभी डी वन नहीं दिया रहता।
काले हैं।
हाँ, अगर डी वन नहीं दिया है तो D zero one plus G. Growth rate दो टाइप का होता है, एक होता है सस्टेनेबल ग्रोथ रेट, एक होता है कंपाउंडेड ग्रोथ रेट। और एक ग्रोथ रेट का फॉर्मूला है बी इंटू आर, वही sustainable growth rate. Okay sir, अ, बाकी इसमें और कुछ समझाना है क्या? और कुछ समझाना नहीं है तो ये फॉर्मूले का प्रैक्टिस करवाऊं कि आपको थोड़ा बहुत याद है। एक एग्जांपल, बस मुझे आंसर देना सोच समझ के। डी जीरो रुपीज फाइव।
P zero rupees fifty three point five zero K E सत्रह परसेंट जी क्वेश्चन मार्क। चलो निकालो। कॉस्ट ऑफ कैपिटल की कॉपी लाए हो क्या? अगर आपको पेज की जरूरत पड़ रही है, पीछे कोई पेज नहीं पलटाएगा। सर जानबूझ के ऐसा किए हो ना? हाँ, एक आंसर आ गया जी इस टू टू पॉइंट कुछ और लिखूं कि कुछ?
Eight point four four.
Eight point four four. मैं ये नहीं कह रहा हूँ। सेवन पॉइंट जीरो टू, मतलब सेवन पॉइंट जीरो टू को राउंड दो आंसर और बचे हुए, दो चार।
Eight
seven percent final,
Final.
Majority seven percent. इस टाइप का क्वेश्चन शायद मैंने कॉस्ट ऑफ कैपिटल में भी दिया था आपको। हालाँकि भाई हमको नहीं आता ये, तो मैं आपने बोला ना तो मैं देख जबरदस्ती खुद जीत वाली बात थी, ईगो वाली बात थी, इसलिए दे दिया मैं आपको। आंसर कितना आया? सेवन परसेंट फाइनल। हालाँकि वो पी जीरो मांगने मांगेगा और बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। और मुझे याद है कि मैंने आपको कॉस्ट ऑफ कैपिटल में भी एक क्वेश्चन छुड़वा रखा है जिसमें मैंने बोला था मैं डिविडेंड चैप्टर के साथ में करूँ, तो कल ये चैप्टर हमारा ख़त्म हो जाएगा डिविडेंड। ठीक है, छोटा सा चैप्टर है। और इसके बाद फिर हम देखते हैं दो दिन में ये अगर ये ख़त्म, कल ख़त्म हो जाएगा हंड्रेड। ठीक है, तो आज के लिए सफिशिएंट है, क्वेश्चन मेरे पास है नहीं है।